पीएम नरेंद्र मोदी के दो दो दांत।
हाथी का दो दांत होता है, एगो खाने वाला, एगो दिखाने वाला। उसका एगो दिखाने वाला दांत।
पीएम मोदी डुप्लीकेट अति पिछड़ा।
जब ये मुख्यमंत्री बने गुजरात के, तब इन्होंने अपने समाज को पिछड़ा वर्ग में शामिल कर लिया। तो इतना डुप्लीकेट है, या ओरिजिनल कहां से आ गया?
पीएम मोदी ने खत्म किया रोजगार।
नरेंद्र मोदी जी के 10 साल के शासनकाल में जितना रोजगार इस देश से खत्म किया गया है, उतना आजादी के बाद से आज तक नहीं खत्म किया गया।
बीजेपी का lalan singh पर पलटवार।
ये देश के गरीबों का अपमान है, देश के पिछड़ों का अपमान है। और ललन बाबू की ये सामंतवादी अहंकार बोल रहा है। जेडीयू अपने को राष्ट्रीय पार्टी कहती है, क्या उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष की यही भाषा है प्रधानमंत्री के बारे में? शर्मनाक है। क्या नीतीश कुमार से मैं पूछूंगा, आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष की यही शालीनता है? आज तक आजाद भारत के इतिहास में किसी भी प्रधानमंत्री के बारे में इस तरह की हल्की बात, गाली गलौज नहीं किया गया। ये देश के गरीबों का अपमान है, देश के पिछड़ों का अपमान है। और ललन बाबू की ये सामंतवादी अहंकार बोल रहा है। मुझे मालूम है उनको तलखी लगी है, वो एक अलग बात है, लेकिन क्या सारी मर्यादा, शालीनता सब भूल जाएंगे? और आज मुझे ललन बाबू से एक ही सवाल पूछना है, हमारे प्रधानमंत्री पर उनकी इतनी आपत्ति है तो 19 के चुनाव में लोकसभा किसके बलबूते पर जीते थे? नीतीश बाबू के बलबूते जीते थे क्या, कि नरेंद्र मोदी के नाम पर जीते थे? ये सच्चाई नहीं है क्या? ये बहुत पीड़ादायक है, मैं बहुत इसकी भर्त्सना करता हूं। और देश की जनता तो जवाब देगी ही देगी, बिहार के गरीब, बिहार के पिछड़े और बिहार की जनता, तीनों उनका जवाब देगी।
सी-, सीएम ने कहा है कभी मैं भाजपा के साथ कभी नहीं जाऊंगा, कुछ हो जाए।
तो ये तो हम ही पहले कह चुके, अमित शाह पूर्णिया की रैली में बोल चुके, और नीतीश बाबू को ये याद आ रही है 25 साल के बाद कि मैं नहीं जाऊंगा। केंद्रीय मंत्री रहे, 19 साल मुख्यमंत्री रहे, पूरा भाजपा का सहयोग लिया, नरेंद्र मोदी के कंधे पर इतना जीते, 14 में 2 हो गए थे, सबको याद है। अच्छी बात है। अब नीतीश बाबू के लिए भी भाजपा का दरवाजा बंद है।
जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh को बीजेपी सांसद रविशंकर प्रसाद ने करारा जवाब दिया है।
Ravishankar Prasad ने कहा है कि पीएम मोदी के बारे में ऐसी भाषा का प्रयोग शर्मनाक है। आज तक आजाद भारत के इतिहास में किसी ने पीएम के बारे में इस तरह की बातें नहीं की। ये देश के गरीबों और पिछड़ों का अपमान है। दरअसल lalan singh ने पीएम मोदी पर कई बयान दिए थे। उन्होंने पीएम मोदी को डुप्लीकेट अति पिछड़ा कहा था, जिस पर सियासी हंगामा मच गया। lalan singh के बयान पर बीजेपी के दिग्गज नेता रविशंकर प्रसाद ने पलटवार किया और नीतीश कुमार से भी सवाल पूछ दिए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए देखते रहिए वनइंडिया हिंदी।